सोमवार की मध्य रात्रि से लगातार हो रही बारिश के कारण नांद नदी में पानी भर गया है और नांद स्थित महादेव घाट मंदिर का निचला हिस्सा जलमग्न हो गया है। किनारे स्थित पाँच किलोमीटर गांव चिखलापार में एक ही चौकी का प्रवाह पूरे गांव में फैल गया, जिससे गांव के अधिकांश घरों में पानी रिस रहा है और कुछ घरों में खाद्यान्न को नुकसान पहुंचा है। हालांकि इस दौरान कोई जनहानि नहीं हुई, लेकिन बाढ़ ने नदी के किनारे सोयाबीन, तुअर और मिर्च के खेतों को तबाह कर दिया है, जिससे किसानों को करोड़ों रुपए का नुकसान हुआ है। भास्कर इंगले ने प्रशासन से नंद और चिखलापार क्षेत्र में कृषि और घरों को हुए नुकसान पर पंचनामा आयोजित कर तत्काल सहायता प्रदान करने का अनुरोध किया है। इससे बारिश की वजह से कई लोगों को नुकसान हुआ है और खेती में भी बहुत नुकसान हुआ है। किसानों के हाथ जो भी कुछ आता था वो भी इस बारिश ने पूरा छीन लिया है, यह भी हम कह सकते हैं। BCN news के लिए भिवापुर से राम वाघमारे की रिपोर्ट।